Hi everyone, a very good morning to all of you guys. So students, compound interest में काफ़ी सारे बच्चों को प्रॉब्लम आ रही थी। So today I am here with a separate video on this topic compound interest, जिसमें मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही तरीका बताऊंगा, एक ही तरीका बताऊंगा आपको जिससे आप लोगों ने कंपाउंड इंटरेस्ट अपने अपकमिंग एग्जाम में आपने निकालना है। क्योंकि आप जितने ज़्यादा इसके बारे में तरीके इसके सीखते हो उतनी ही ज़्यादा आप लोग गलती कर जाते हो। जो आज मैं सिखाने वाला हूं, आने वाले जो आपका 8 नवंबर को एग्जाम है BSF CISF का, ठीक है, इसमें सारे के सारे बच्चे जिनको नहीं आता है, ठीक है, जिनको आता है वो अपने तरीके से कर सकते हैं। आपने सिर्फ और सिर्फ यही तरीका लगाना है, अपना दो नंबर आपने क्या करने हैं, पक्के करने हैं, ठीक है। देखो compound interest is a very crucial topic in your selection, क्योंकि ये आपका डिफिकल्ट टॉपिक्स में आता है और जो बच्चा इसको कर जाता है वो ऑटोमेटिकली बाकी वालों से आगे निकल जाता है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। Yes, so students, compound interest और दो टॉपिक आपके होते हैं, आपको पता है, एक सिंपल इंटरेस्ट। छोटी सी सिंपल सी भाषा में अभी मोटा मोटा बता दूंगा फर्क क्या होता है, बाकी इसकी एक सेपरेट क्लास हम लोग रखेंगे for JKSSB and upcoming exams के लिए, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ आपको प्रिंसिपल के ऊपर ही इंटरेस्ट मिलता है। प्रिंसिपल के ऊपर जितना पैसा मान लो आपने पांच हजार रुपया लगाया, ठीक है, तो आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो किसके ऊपर मिलेगा, फर्स्ट ही पहले साल भी आपको पांच हजार रुपये ही मिलेगा, चाहे जितना भी मिले, ठीक है। सेकेंड ईयर भी पांच हजार रुपये ही मिलेगा। और सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, हमेशा क्या रहता है, हर साल का रहता है इक्वल, ठीक है। इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें सिंपल इंटरेस्ट की ट्रिक सिखाऊंगा, बट आज हमारा फोकस कहाँ है, कंपाउंड इंटरेस्ट पे, ठीक है। अब मानो कंपाउंड इंटरेस्ट में ये फर्क आता है कि मान लो आपने पांच हजार रुपये लगाए, ठीक है, फर्स्ट ईयर में आपको इंटरेस्ट मिला उसके ऊपर मान लो पांच सौ रुपये इंटरेस्ट मिला, तो जब सेकंड ईयर में ब्याज मिलेगा ना, दूसरे साल में ब्याज मिलेगा, तो इसके प्रिंसिपल पे तो ब्याज मिलना ही मिलना है, इस पे तो मिलेगा ही मिलेगा, कितना, पांच सौ। इसके साथ साथ पिछले साल का जो ब्याज होता है, पिछले साल का जो इंटरेस्ट, जैसे यहां पांच सौ है, इसके ऊपर भी कुछ ना कुछ आपको इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। तो यहां से हम लोग एक चीज कंक्लूड कर रहे हैं कि कंपाउंड इंटरेस्ट जो है वो हर साल इक्वल नहीं रहता, इक्वल नहीं रहता, ठीक है। इक्वल रहता होता तो अगर एक साल का 500 है तो 10 साल का हम लोग सीधा निकाल सकते थे मल्टीप्लाई करके। ऐसा किसके केस में होता है, सिंपल इंटरेस्ट के केस में। हर साल सिंपल इंटरेस्ट क्या रहती है, बराबर। इसमें अभी ज्यादा नहीं जाएंगे, कंपाउंड पे फोकस करेंगे, ठीक है। अब आपने तरीका सीखना है कि हमें चीजों को करना कैसे है। सिंपल और कंपाउंड का डिफरेंस मैंने बता दिया कि कंपाउंड इंटरेस्ट में इंटरेस्ट on interest, कि ब्याज वाले पैसे पे भी अगले साल ब्याज मिलना स्टार्ट हो जाता है। मान लो आज आपने दस हजार रुपये बैंक में जमा कराए, एक साल के बाद वो हो गए ग्यारह हजार। अब जब सेकंड ईयर आएगा तो आपको जो ब्याज है वो ग्यारह हजार पे मिलेगा, ना कि दस हजार पे, ठीक है। तो एक हजार पे हमें ब्याज मिला था, उसके ऊपर भी ब्याज मिलता है। सिमिलरली थर्ड ईयर में जो सेकंड ईयर का पैसा बना होगा उस पर ब्याज मिलेगा। बट सिंपल में क्या होता है, अगर दस हजार से पहले साल आपको ग्यारह हजार हुआ तो दूसरे साल भी उतना ही बढ़ेगा जितना पहले बढ़ा था, ठीक है। अब compound interest कैलकुलेट कैसे करना है मैं क्वेश्चन की हेल्प से आपको समझा दूंगा। आप लोगों ने बिल्कुल एकदम साफ माइंड से उसको समझ लेना है, एक दो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना है। Question is saying find the compound interest for rupees five thousand invested at the rate of ten percent for two years. दो साल के लिए पूछा है। देखो आपने सबसे पहले क्या देखना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। दो लाइनें यहां पे लिख रहा हूं, that principal, ये लिखनी है आप सबने अपनी अपनी नोटबुक पे, समझना है इसको, is always hundred percent of itself. इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हर एक नंबर अपने आप का कितना होता है, सौ परसेंट। सेकंड चीज, इंटरेस्ट कंपाउंड लिख लेना यहां पे, is always calculated on principal, कि ब्याज जो है वो हमेशा किसके ऊपर निकलेगा, आपका प्रिंसिपल के ऊपर। रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है दस परसेंट, तो मतलब कि प्रिंसिपल अपने आप का पहले कितना था, सौ परसेंट, तो एक साल में वो कितना बन जाएगा उसका एक सौ दस परसेंट किसका, किसका बनेगा, प्रिंसिपल का। तो प्रिंसिपल कितना है यहाँ पे हमारा पांच हजार। ये हमारा क्या बना, एक साल की अमाउंट। अमाउंट मतलब इसमें प्रिंसिपल भी जुड़ा है और इसमें क्या है आपका compound interest भी है, ठीक है। ये फर्स्ट ईयर का। सिमिलरली जब सेकंड ईयर आएगा, दूसरा साल आएगा, तो ये जो पूरा का पूरा पैसा होगा ना, इसके ऊपर ब्याज लगेगा आपको, है ना। तो दूसरे साल में अमाउंट क्या बनेगी हमारी, फिर हम क्या करेंगे, एक सौ दस परसेंट निकालेंगे किसका, पहले वाले पैसे का, एक सौ दस परसेंट ऑफ फाइव थाउजेंड का, ठीक है। Similarly third year, fourth year, इस तरह से ये चीजें चलती हैं। ये मैंने आपको समझाया। आपने क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है वो देखो। अब आपने डायरेक्ट ये चीज याद रखनी है कि अगर पहले साल दस परसेंट ब्याज बढ़ना है तो फर्स्ट ईयर में कितना ब्याज बनेगा, एक सौ दस परसेंट, दूसरे साल में एक सौ दस परसेंट। हमें यहां पे सिर्फ दो का निकालना है। आपने ऑफ किसका निकाल देना है, प्रिंसिपल का। किसका, प्रिंसिपल का। क्यों? क्योंकि जो आपका compound interest है, चाहे सिंपल है, वो किस पे निकलते हैं, हमेशा प्रिंसिपल के ऊपर। बस यहां से अमाउंट निकलेगी आपकी, निकाल लो एक सौ दस बटे सौ मल्टीप्लाई एक सौ दस बटे सौ मल्टीप्लाई प्रिंसिपल कितनी है, फाइव थाउजेंड। ये दो जीरो से ये दो जीरो काट दिए, इस जीरो से मैं इसको काट देता हूं, इससे मैंने इसको काट दिया, अब सिर्फ बची है मल्टीप्लाई। ग्यारह को ग्यारह से मल्टीप्लाई किया, बना वन ट्वेंटी वन। कैसे? क्योंकि मैंने आपको स्क्वायर्स याद कराए हैं, कहां से कहां तक, एक से लेके पच्चीस तक। जिसने नहीं करे हैं वो जरूर कर लेगा।
ठीक है। और स्क्वायर और क्यूब निकालने की SHORT TRICK भी मैंने उसके ऊपर वीडियोस बनाई हैं, जो जिस चीज को चाहिए होंगी इस नंबर पे व्हाट्सएप करना, मैं आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। यस, सो ग्यारह ग्यारह हो गया ये one twenty one, one twenty one को फाइव से मल्टीप्लाई करना है, कर सकते हैं सारे, कितना बनेगा सिक्स जीरो फाइव, ठीक है। यस, तो ये बना सिक्स जीरो फाइव और ये वाला जीरो बचा था जीरो, ठीक है। अब बेटा यहां पे निकला क्या है हमारा, this is amount. Amount में आपका क्या क्या ऐड होता है, प्रिंसिपल प्लस compound interest. इस चीज को याद रखना, जब भी हम निकालेंगे ये निकलेगा आपका compound interest के साथ साथ प्रिंसिपल। हमें क्या चाहिए, compound interest, तो उसके लिए क्या करेंगे, इस अमाउंट में से माइनस करेंगे प्रिंसिपल को, ठीक है। तो कितना आया ये एक हजार पचास। सो ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा, ठीक है। This is the right way to find the compound interest in case of two years. तो जब भी दो साल दिखे ये स्टेप बनाओ, ठीक है। इस स्टेप के बाद सिर्फ कैलकुलेशन करनी है, मल्टीप्लाई करनी है, इजीली आपके आंसर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। ऐसे निकलेगी आपकी अमाउंट। उसके बाद अगर compound interest पूछा होगा तो सब्ट्रैक्ट कर देना, उसमें से माइनस कर देना है किसको, प्रिंसिपल को। थोड़ा सा इसको समझने में अभी दिक्कत हो सकती है, दो तीन क्वेश्चन सॉल्व करोगे हो जाएगा आराम से, ठीक है। एक बार फिर कर देते हैं, किया कैसे डिटेल कर देता हूं थोड़ा सा, ठीक है। सी वन या रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, दस परसेंट। पहले साल में पैसा कितना बनेगा, एक सौ दस परसेंट, ऐसे लिखना है। दूसरे साल में फिर एक सौ दस परसेंट, क्योंकि पिछले वाले पैसे पे ब्याज मिलेगा। अब दो साल का ही पूछा है तो ऑफ क्या निकाल देना है, प्रिंसिपल। प्रिंसिपल है कितनी, पांच हजार। कैलकुलेशन करोगे ये बनेगा छह हजार पचास, बट याद रखना ये आपका क्या निकल के आता है, अमाउंट। अमाउंट में क्या क्या चीज ऐड होती है, प्रिंसिपल और compound interest. अब कंपाउंड के लिए क्या करेंगे, छह हजार पचास में से माइनस करेंगे प्रिंसिपल को, आपके पास निकल के आ जाएगा आंसर एक हजार पचास। सिंपल। नेक्स्ट तीन साल का पूछे, अच्छा यहाँ पे तीन साल कर लेना, थ्री इयर्स का पूछे तो क्या करेंगे, सिमिलरली सेम करना है, दस परसेंट का ब्याज है, फर्स्ट ईयर, सेकंड और थर्ड ईयर, कितना परसेंट, एक सौ दस। क्यों, क्योंकि सौ पे बढ़ता घटता है सौ पे, फिर यहाँ पे एक सौ दस, फिर यहाँ पे एक सौ दस परसेंट। अब मल्टीप्लाई ले लो, ऑफ क्या लेना होता है, प्रिंसिपल। ये क्या निकल के आती है गाइस, this is amount, ठीक है। करो इसको एक सौ दस बटे सौ। कैलकुलेशन में थोड़ा सी तेजी आपको करनी पड़ेगी, बट ये श्योर शार्ट तरीका है। अगर आप ज्यादा तरीके सीख लोगे तो पेपर में अप्लाई नहीं कर पाओगे, क्योंकि मिक्स हो जाते हैं तरीके। मैं चाहता हूं आप आठ नवंबर तक अपने दो नंबर पक्के कर लो इस ट्रिक से। बाकी आने वाली जब अगली क्लास अगला पेपर आएगा तब तक मैं आपको डिटेल में इस चीजों को फाइटर बना दूंगा, जैसे परसेंटेज वगैरह में आपको बनाया है, ठीक है। करो कैलकुलेशन, दो जीरो ये है, दो जीरो ये, एक ये काटा, एक ये कटा, एक दो और ये तीन, एक दो और ये तीन। अब तो क्या बचा है, सिर्फ कैलकुलेशन। ग्यारह को तीन बार मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है, ग्यारह का लेना है क्यूब, तीन बार मल्टीप्लाई करने का मतलब क्यूब लेना है। क्यूब्स बेटा मैंने याद कराए हैं एक से लेके बारह तक के। ग्यारह का क्यूब आपका होता है वन थ्री थ्री वन। अब आपको ईमानदारी बरतनी है कि आपने याद करे हैं या नहीं करे हैं। तो ये बनेगा one three three one multiply by five. करो मल्टीप्लाई, पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, पाँच एकम पाँच और एक छः, ये बना सिक्स सिक्स फाइव फाइव, ठीक है। बट ये है क्या हमारा, दिस इज अमाउंट. हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए compound interest. So compound interest के लिए क्या करते हैं, अमाउंट में से माइनस करते हैं किसको, प्रिंसिपल को। कर दो प्रिंसिपल को माइनस, कितना बनेगा ये पीछे, सोलह पचपन, ठीक है। ये आपका compound interest है for three years. So this is the right way to find the compound interest for three years and two years. I hope ये ट्रिक आपको बहुत अच्छी लगी होगी। स्टूडेंट्स, आप लोग अब क्या करेंगे, सारे के सारे बच्चे, आप लोग खुद compound interest के क्वेश्चंस खुद ढूंढिए, जो भी बुक आपके पास है उसमें से सॉल्व करिए क्वेश्चंस को। अगर ये एक भी क्वेश्चन आपका फंस गया तो उसके लिए मैं जिम्मेवार हूं, ठीक है। याद आपने ये रखना है, इस तरह से निकलता क्या है, compound interest. क्या निकलता है, सॉरी अमाउंट निकलती है, उसके बाद उसमें से प्रिंसिपल को माइनस करना होता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन की हेल्प से समझते हैं। मान लो यही कंडीशन चेंज करके मैं आपको दे रहा हूं। यहां मैंने दे दिया एट थाउजेंड, यहां मैंने दे दिया आपको एट परसेंट, यहां दे दिया थ्री ईयर्स, ठीक है। तो कैसे करोगे, और डिटेल कर देता हूं थोड़ा सा। देखो आठ परसेंट बढ़ना है, आपने लिखना है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर। पहले साल कितना परसेंट पैसा बनेगा, सौ पे आठ बढ़ेगा एक सौ आठ, दूसरे साल भी आठ बढ़ेगा एक सौ आठ, तीसरे साल भी एक सौ आठ बढ़ेगा एक सौ आठ। मल्टीप्लाई किससे, प्रिंसिपल। प्रिंसिपल कितनी है, आठ हजार। बस ये अमाउंट निकल के आ जाएगी। कर सकते हो कैलकुलेट, एक सौ आठ बटे सौ, एक सौ आठ बटे सौ, एक सौ आठ बाय सौ मल्टीप्लाई बाय आठ हजार, ठीक है। कैलकुलेशन बची है सारी, दो जीरो से दो जीरो, तीसरे से तीसरा, बाकी बस कैलकुलेशन करो, एक सौ आठ को एक सौ आठ से करो, फिर एक सौ आठ से करो, फिर आठ से करो, फिर पॉइंट्स लगा के आंसर निकाल लेना, ठीक है। This is the right way. Calculation तो अब आपको आती है यार, एक सौ आठ को एक सौ आठ से मल्टीप्लाई करना तो आना ही चाहिए, ठीक है। कैसे मैं करता तो कैसे करता, दस का स्क्वायर सौ आठ का स्क्वायर चौंसठ, दस अट्ठे अस्सी, अस्सी को दो से किया एक सौ साठ, one six zero, four six six one one. So student this is the shortcut to find square of a number. इसकी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, नहीं मिलेगी स्क्वायर और क्यूब रूट की तो मुझे बता देना, स्क्वायर निकालने की और स्क्वायर रूट, क्यूब और क्यूब रूट निकालने की तो मैं आपको वो भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मुझे मैसेज कर देना। सो I hope ये चीज़ आपको बेहतरीन लगी होगी स्टूडेंट्स। इसी तरह की छोटी-छोटी वीडियोस, जिस भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है, आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप करके बता सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के बता देना, कमेंट बॉक्स में लिख के कि सर अब नेक्स्ट जो छोटी सी वीडियो है वो इस चीज़ पे आनी चाहिए। बाकी हमारी नाइन पी एम वाली डेली लाइव क्लास चला करेगी, उसमें हम लोग बेहतरीन से बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you so much guys, share the channel as much as you can. God bless you all. मेहनत करते रहिए, क्योंकि मेहनत का फल आपको एक ना एक दिन जरूर मिलेगा।